हेलो ब्यूटीफुल सोल्स, मैं आप सबका स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल पे जिसका नाम है Divine soldier. दोस्तों, आज का जो मैं वीडियो बना रही हूँ वो मैं एक चैनल मैसेज के ऊपर बना रही हूँ, लेकिन उससे पहले मेरे कमेंट बॉक्स में एक मैसेज आया आया है स्नेहा चौधरी जी का, जिन्होंने मेरे को बोला है कि वो एक ट्विन फ्लेम जर्नी में है, लेकिन वो अपनी जर्नी से क्विट करना चाहते हैं क्योंकि ये जर्नी बहुत ज़्यादा पेनफुल है। इतनी पेन सहने के बाद भी अगर डीएम आपकी लाइफ में नहीं आ रहा या आपको वो रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है तो इतना अनकंडीशनल लव करना, करने के बावजूद भी जो आपका डीएम है वो उस तरीके से रिप्लाई नहीं कर रहा है या आपको वैल्यू नहीं दे रहा है, तो इस जर्नी का क्या फ़ायदा? यानी कि इस, इससे तो नॉर्मल जर्नी ही बेहतर है। तो स्नेहा जी, मैं आपको ये बात बता दूँ कि पहली बात तो ये है कि आपने इस ट्विन फ्लेम जर्नी को समझा ही नहीं है, इसकी गहराई को ही समझा नहीं है। जब तक आप इसकी गहराई को समझोगे नहीं तो आप इस जर्नी में पॉजिटिव नज़रिए के साथ आगे नहीं बढ़ सकते हैं। ठीक है, आपको ज़रूरत है इस जर्नी की गहराई को समझना और इसका जो सही मकसद है इस जर्नी का मिलने का, उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। देखिए दोस्तों, ये जो ट्विन फ्लेम जर्नी है ये कोई नॉर्मल जर्नी नहीं है। ये मैं पहले भी हर वीडियो में बोलती हूँ, ये कोई नॉर्मल बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड की जर्नी नहीं है, ये एक स्पिरिचुअल जर्नी है, ये एक आध्यात्मिक जर्नी है। आध्यात्मिक जर्नी का मतलब है कि आत्मा का अपने परमात्मा में जाकर मिलने का, मिलने की ये जर्नी है, ना कि एक बॉयफ्रेंड का अपने गर्लफ्रेंड के साथ मिलना, रीयूनाइट होना, फिर एक फैमिली बनाना, बच्चे बनाना और एक नॉर्मल लाइफ पे जीना। तो ये इस जर्नी का मकसद नहीं है और ये जो जर्नी है ये, ये ऐसी है ही नहीं। ठीक है, जो लोग इस नज़रिए के साथ अपनी इस जर्नी में बढ़ रहे हैं कि उनको अपने डीएम के साथ रीयूनाइट होने के लिए सिर्फ ये जर्नी दी गई है, तो ये टोटली गलत है। ये आपका नज़रिया गलत है अपने प्रति भी और अपनी जर्नी के प्रति भी और अपने डीएम के प्रति भी। और आपको, अगर आपको लग रहा है कि आप इतना पेन सह रहे हो डीएम के साथ रीयूनाइट होने के लिए, या डीएम की वजह से आपको इतना पेन सहना पड़ रहा है या आपको पेन दिया जा रहा है, तो ये टोटली ही गलतफहमी है आप लोगों की। ये जर्नी ऐसी है ही नहीं है। ये जर्नी उस आत्मा की है जिसको अब परमात्मा में जाके मर्ज होना है, उसको, उस आत्मा को अपने जीवन मरण के चक्रव्यूह से फ्री होना है। ये उस सोल की जर्नी है। ये ये ट्विन फ्लेम सोल वो सोल हैं जिनको ये मोक्ष मिलना है और वो अपने इस मोक्ष ये मोक्ष प्राप्त करके अपने जीवन मरण के चक्रव्यूह से फ्री होना चाहती हैं। ये वो वाली सोल की जर्नी है, ना कि एक बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के आपस में थ्री डी वर्ल्ड में फिजिकल लेवल पर रीयूनाइट होने की जो जर्नी है, ये ऐसा नहीं है। ये एक स्पिरिचुअल जर्नी है। इस चीज़ को आपको समझना है, इस चीज़ की गहराई को, इस जर्नी की गहराई को समझना है। देखिए, जब एक सोल अपने परमात्मा में मर्ज होने के लिए इस जर्नी में आगे बढ़ती है, तब वो अपने हर तरह के टेस्ट को क्लियर करना चाहती है, क्योंकि उसको एक ही उसका एक ही मकसद होता है उस सोल का कि उसने अपने परमात्मा को पाना है। और उसके लिए वो अपने परमात्मा को पाने के लिए हर तरह के टेस्ट को फेस भी करना चाहती है और उसमें अपना हंड्रेड परसेंट भी देती है और अपना बेस्ट देकर उसमें, उस जर्नी में आगे भी बढ़ती है। तो ये मकसद है इस जर्नी में इन ट्विन फ्लेम सोल का और इन ट्विन फ्लेम सोल को ये जर्नी दी ही इसीलिए जाती है कि ताकि ये अपने परमात्मा में जाके मर्ज हो सके। तो जब एक सोल, यानी कि ये एक ही सोल के दो टुकड़े हुए हुए हैं तो जब एक सोल अपनी स्पिरिचुअल जर्नी, यानी कि अपनी आध्यात्मिक जर्नी में आगे बढ़ती है, तब वो हर तरीके की टेस्ट को, यानी कि उसकी पेन को, आप पेन समझ सकते हैं क्योंकि आप पेन को ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ सकते हैं तो हम वही चीज़ लेते हैं कि आपको हर तरीके की पेन देने की कोशिश की जाती है, आपको हर तरीके की पेन दी जाती है ताकि आप उस चीज़ से उभरें, क्योंकि वो जो पेन है वो आपकी नहीं है, वो सोल की नहीं है, वो थ्री की है। जो आप फील करते हो इस जर्नी में वो आपका नहीं है, वो आत्मा का नहीं है, वो इस थ्री का है, इस इस शरीर का है वो जो आप फील करते हो। तो यही चीज़ आप, आपको इस जर्नी में लाकर यही चीज़ समझाई जाती है कि ये जो आप फील कर रहे हो इतना कुछ, ये आपका नहीं है, क्योंकि आप तो एक सोल हो, आप तो एक एनर्जी हो। ये जो पेन आप देख रहे हो कि मुझे डीएम की वजह से मिल रहा है या मुझे डीएम को पाने के लिए इतना पेन दिया जा रहा है, तो ये गलत है। ये सोल अपनी ग्रोथ करती है अपनी जर्नी में आगे बढ़ने के लिए, अपनी स्पिरिचुअल जर्नी में आगे बढ़ने के लिए, अपने परमात्मा में मर्ज होने के लिए वो उस पेन को पीछे छोड़ती है। उसको पहले से सहती है, उसको एक्सपीरियंस करती है, फिर उस पेन को छोड़ती है। जैसे जैसे वो छोड़ती जाती है तो वो ग्रोथ करती जाती है। जैसे जैसे वो सोल ग्रोथ करती जाती है, वो अपने परमात्मा के और भी पास होती जाती है उन, उस, उनमें मर्ज होने के लिए। ठीक है? तो जब एक सोल अपने परमात्मा में मर्ज होने के लिए उस राह पे चलती है, तो जो उसका हाफ टुकड़ा है उस ऊर्जा का, यानी कि डीएफ जो उसका जो काउंटर पार्ट है वो डीएम है, दोनों ही ऊर्जा एक दूसरे के बिल्कुल ऑपोजिट हैं और दोनों ही एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट होती है, क्योंकि जो दोनों ही एक सोल हैं, ये दोनों ही सोल एक दूसरे को कंप्लीट करती हैं। जब तक ये सोल दोनों कंप्लीट नहीं होंगी तो ये अपने परमात्मा में जाकर मर्ज नहीं हो सकती। ये जो एक प्रोसेस है, ये डिवाइन फेमिनाइन और डिवाइन मैस्कुलाइन का आपस में रीयूनाइट होना, ये एक स्पिरिचुअल जर्नी का एक प्रोसेस है, ना कि इन दोनों का मकसद एक दूसरे को मिलाना है। ठीक है, ये इस प्रोसेस का एक हिस्सा है इनका रीयूनाइट होना। ये रीयूनाइट सोल लेवल पे इसलिए होती हैं क्योंकि इनको एक होकर अपने परमात्मा में मर्ज होना है। ठीक है, क्योंकि ये थ्री डी में रहती हैं तो इनको उन, उन उसी के हिसाब से इन दोनों सोल को मर्ज करवाया जाता है। मैरिज की वैल्यू जो है वो थ्री डी में है। वो आ, आत्मा का आपने कभी देखा है आत्मा और आत्मा दोनों की मैरिज होती?
कभी आपने देखा है कि एक एनर्जी की दूसरी एनर्जी के साथ मैरिज होती? ये तो थ्री में ये चीज़ बना रखा है एक शोशा, जिसको हम बोलते हैं कि दिखावा। समझते हो? ठीक है? तो ये जो जर्नी है, ये दो आत्माओं का, यानी कि एक ही आत्मा के जो दो हिस्से हो चुके हैं, इन दोनों को आपस में एक होने का, यानी कि दोनों ही आत्माओं को रीयूनाइट होकर अपने परमात्मा में मर्ज होने के लिए इनको रीयूनाइट करवाया जाता है। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि आप इस सोच के साथ अगर, देखिए, ये सीधी सी बात है, आप ये ये बात समझनी है कि अगर आप इस मकसद के साथ अपनी जर्नी में चल रहे हो कि आपको अपने डीएम के साथ रीयूनाइट होना है, उनके साथ एक फैमिली बनानी है और उनके साथ बच्चे पैदा करके आपको एक लाइफ जीनी है तो अगर आप इस मकसद के साथ इस जर्नी में चल रहे हो तो वो आप बिल्कुल गलत नज़रिए के साथ अपनी जर्नी में चल रहे हो। इस तरीके से आप अपनी जर्नी में आगे नहीं बढ़ोगे और ना ही आपकी जर्नी आपकी सोल ग्रोथ करेगी। ठीक है? ये सिर्फ़ एक एक सोल का अपने परमात्मा में मर्ज होने का एक प्रोसेस है, जिसमें ये दोनों ही एनर्जीज का आपस में रीयूनाइट होना इस प्रोसेस का एक हिस्सा है। इससे बढ़कर कुछ भी नहीं है। अगर आप इस नज़रिए के साथ एक थॉट लगा के चलते हो कि मुझे डीएम के साथ रीयूनाइट होना है, उसके साथ एक घर बसाना है तो अगर इस सोच के साथ आप इस जर्नी में बढ़ते हो तो ये जर्नी आपके लिए नहीं है। और दूसरा आप बोल रहे हो कि मैं मुझे क्विट करना है अपनी जर्नी से, ट्विन फ्लेम जर्नी से तो अब मैं आप सभी को बता दूँ, अगर कोई भी मेरा वीडियो जो देख रहा है, जो सुन रहा है, अगर वो इस नज़रिए के साथ अपनी जर्नी में बढ़ रहा है तो आपको एक बात क्लियर कर दूँ, ये जो जर्नी है ये आपके हाथ में नहीं है कि आप अपनी मर्ज़ी से एंटर हो रहे हैं और अपनी मर्ज़ी से बाहर जा रहे हैं। क्योंकि ये डिवाइन गाइडेड जर्नी है, ये टोटली आपके एंजल्स गाइड करते हैं इस जर्नी को। अगर आपको इस जर्नी में बनाए रखना होगा उन्होंने तो आपके अंदर जो गलत गलत फहमियाँ पैदा हो रही हैं उसको वो क्लियर करेंगे और आपको अपनी जर्नी में कंटिन्यू बनाए रखेंगे। अगर आपको इस जर्नी में कंटिन्यू बनाए नहीं रखना है, आपको इस जर्नी से बाहर करना है, तो वो आपको इस जर्नी से बाहर कर देंगे। तो ये टोटली आप पर नहीं, ये टोटली आपके डिवाइन और आपके एंजल्स के ऊपर डिपेंड है। क्योंकि आज जितनी भी ट्विन फ्लेम सोल इस जर्नी में है वो टोटली अपने एंजल्स के हाथों में है। ठीक है, इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि ये जो जर्नी है वो डिवाइन गाइडेड जर्नी है। इस जर्नी में आपको आगे बढ़ने के लिए आपके एंजल्स गाइड करते हैं। अगर मैं आज जहाँ पर बैठकर वीडियो बना रही हूँ तो ये मुझे, मैं अपनी मर्जी से नहीं बना रही हूँ, बल्कि मुझे एंजल गाइड करते हैं कि मुझे इस पे वीडियो बनाना है तो भी मैं गाइड उस पर वीडियो बनाती हूँ। ठीक है, मैं अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकती। मेरी एक एक सांस अपने डिवाइन के हाथों में है कि मुझे लेनी है या नहीं लेनी है। अगर वो चाहेंगे तो अगले ही पल मेरी सांस रोक देंगे। इसी तरीके से अगर वो डिवाइन चाहेंगे कि आपको इस जर्नी में कंटिन्यू बनाए रखना है तो वो आपको कहीं नहीं जाने देंगे। अगर आपको इस जर्नी में उन्होंने नहीं रखना है तो आपको एक पल की देरी भी नहीं लगाएँगे, आपको इस जर्नी से बाहर कर दिए जाए, कर दिया जाएगा आपको। ठीक है, तो ये थोड़ा आप अपने सोच को थोड़ा पॉजिटिव कीजिए।
और अपने सोच को पॉजिटिव करते हुए इस जर्नी को अपनी जो जो ट्विन फ्लेम जर्नी है, इसको ज़रा पॉजिटिव नज़रिए से देखिए, ठीक है? तो I hope आप समझे होंगे। और अपनी इस बात को समझते हुए अपनी जर्नी में आगे बढ़िए। अगर फिर भी कोई डाउट होगा तो आप मेरे से पूछ सकते हैं तो मैं कोशिश करूँगी कि आपके डाउट्स को मैं क्लियर कर सकूँ, ठीक है? तो जो अगला मैसेज है वो मुझे रिसीव हुआ है यूनिवर्स की तरफ़ से। देखिए दोस्तों, जैसे मैंने पहले भी बताया था अपने वीडियो में कि जो डिवाइन मैस्कुलाइन है वो अवेक हो रहे हैं। वो मैंने अपने यानी कि टू थाउज़ेंड ट्वेंटी ट्वेंटी में ही सॉरी 2020 में मैंने आपको बोला था कि ब्लू मून से ही ये जो प्रोसेस है, एक डिवाइन मैस्कुलाइन की जो एनर्जी शिफ्ट चल रही है, वो वो तभी से इस चीज़ में हो उनकी एनर्जी जो शिफ्ट हो रही है, वो चेंज हो रहे हैं, वो कहीं ना कहीं सोल लेवल पे ग्रोथ कर रहे हैं। तो क्योंकि मेरे साथ जितने भी डीएम जुड़े हुए हैं, वो आ, मतलब वो अवेयर हैं अपनी जर्नी के बारे में और अपनी ट्विन के बारे में भी और अपनी जर्नी के बारे में भी और उनको सब पता है, लेकिन वो कहीं ना कहीं डाउट करते हैं हर चीज़ में, क्योंकि वो लॉजिकल माइंड से चलते हैं, जितने भी डीएम होते हैं वो लॉजिकल माइंड से चलते हैं, उनकी जो अवेकनिंग होती है वो थोड़ा डीएफ से हटकर होती है। तो उनकी वो उनकी अवेक अवेकनिंग तो हो रही है, लेकिन थोड़ी हटकर हो रही है, लेकिन सोल उनकी ग्रोथ कर रही है, क्योंकि उनके अंदर डाउट उठ रहे हैं। अगर उनके अंदर डाउट उठ रहे हैं तो it means वो उस चीज़ को जानने के इच्छुक हो रहे हैं, क्योंकि जब हम किसी राह पे चलते हैं तो सबसे पहले हम उसके बारे में नॉलेज लेते हैं कि इस राह पे चलते हुए हमें कौन सी चीज़ फेस करनी हो सक, करनी पड़ सकती है और किस चीज़ को हम फेस करके आगे बढ़ सकते हैं। तो उस राह की हम जानकारी लेते हैं। तो इसी तरीके से वो उनको लगता है, वो डाउटफुल है अपनी जर्नी को लेकर, लेकिन कहीं ना कहीं वो ग्रोथ कर रहे हैं। लेकिन उनको समझ नहीं आ रहा क्योंकि वो three D three D world में है और थोड़ा लॉजिकल माइंड से चलते हैं, लेकिन मैं देख पाती हूँ कि वो ग्रोथ कर रहे हैं। तो उन्हीं, यानी कि आप लोगों के लिए ही एक मैसेज है। मैं तो उनके टच में हूँ, डीएम के जो मेरे से पूछते हैं, तो मुझे तो नॉलेज होता रहता है कि कौन क्या कर रहा है, किस एनर्जी में है। तो लेकिन आप लोगों को गाइड करने के लिए यूनिवर्स ने एक मैसेज दिया है कि आपको भी पता चले कि जो डीएम एनर्जी इस लेवल पर, इस टाइम पर किस, कहाँ पर स्टैंड कर रही है, जो डीएम एनर्जी है। तो उसके लिए एक मैसेज है जो एक सॉन्ग है और जिसका जो लिंक है मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जाकर देख लीजिएगा, सुन लीजिएगा और उसकी जो उसके वर्ड हैं जो सॉन्ग के, उसको आप सुनिएगा और उसकी गहराई को समझने की कोशिश कीजिएगा कि जो डीएम है उनकी जो सोल है वो ग्रोथ कर रही है। ठीक है, तो आज का वीडियो बस इतना ही। Thank you, thank you so much, God bless you all, take care. Positive रहिए, पॉजिटिव सोचिए अपने बारे में भी और अपनी जर्नी के बारे में भी। ठीक है जी, all the best, God bless you all, take care.